उत्तर प्रदेश के jhansi G R P में तैनात I P S अफसर मोहम्मद इमरान इन दिनों खूब चर्चा में हैं। पिछले दिनों वह कांस्टेबल की वर्दी पहनकर एक ट्रेन में चढ़ गए और ट्रेन में बेपरवाह सो रहे यात्रियों को सबक सिखाया। इसके साथ ही ट्रेन में सजगता से ड्यूटी दे रहे एक कांस्टेबल को सम्मानित भी किया, तो वहीं दूसरी तरफ ड्यूटी से अनुपस्थित रहने एक को लाइन हाजिर कर दिया। उत्तर प्रदेश कैडर के I P S Mohammad Imran वर्तमान में एस पी जी आर पी jhansi के पद पर हैं। ट्रेन में सुरक्षा के लिए चलने वाली जी आर पी की टीम कैसे काम करती है, जनता क्या व्यवहार करती है, ऐसी तमाम सच्चाई को जानने के लिए I P S Mohammad Imran ने सिपाही को वर्दी पहनकर ट्रेन में सुरक्षा ड्यूटी दी। भोपाल एक्सप्रेस में बीते इक्कीस अगस्त को I P S अफसर मोहम्मद इमरान एक सिपाही बनकर ट्रेन में चढ़ गए। सफर के दौरान गेट के पास रिजर्वेशन वाली सीट पर सो रहे यात्रियों को चोरों से सजग रहने के लिए भी इमरान ने एक नया तरीका खोजा। मोबाइल चार्जिंग पर लगाकर सो रहे यात्रियों का मोबाइल पहले खुद निकाला और फिर उनको जगाया भी। Sipahi ki vardi पहनकर ट्रेन में I P S अफसर इमरान चढ़े हुए थे और जब जब उन्होंने चार्जर निकाल लिया, फिर यात्री को जगाते हुए कहा कि कहीं चोर आपका मोबाइल लेकर तो नहीं भाग गया। जब यात्री हड़बड़ाया तो उसका मोबाइल वापस देकर I P S अफसर मोहम्मद इमरान ने सफर के दौरान सतर्क रहने की नसीहत भी दी। ट्रेन में सजगता से ड्यूटी दे रहे एक कांस्टेबल को इमरान ने सम्मानित भी किया। वहीं दूसरी तरफ ड्यूटी से अनुपस्थित रहने पर ललितपुर जी आर पी के अधीन तालबेहट रेलवे स्टेशन के सिपाही को लाइन हाजिर भी किया। जी आर पी के सिपाहियों के पूरे सफर के दौरान कठिन ड्यूटी को देखते हुए इमरान ने एस पी रेलवे भोपाल को एक पत्र भी लिखा कि jhansi जी आर पी के सिपाहियों की ड्यूटी खत्म होने के बाद भोपाल स्टेशन पर आराम की भी व्यवस्था करने की जरूरत है, तो ऐसी व्यवस्था उनकी की जाए कि सिपाही कठिन ड्यूटी के बाद थोड़ा रिलैक्स भी कर सकें। अक्सर कई ऐसे I P S अफसर होते हैं जो रूप बदलकर लोगों के मूड को समझने की कोशिश करते हैं। अपने ही मातहत जो उनके कर्मचारी होते हैं, पुलिसकर्मी होते हैं, उनके काम करने के रवैये को भी समझने की कोशिश करते हैं। और इसी कड़ी में ये I P S अफसर सिपाही बन गए और सिपाही बनकर ट्रेन में चढ़ गए। फिर वहां पर जो चीजें उन्होंने देखी उनको दुरुस्त किया, जो कमी थी उन पर एक्शन लिया और ऐसे करके काफी चर्चा में आ गए हैं। ये यू पी कैडर के I P S हैं, मोहम्मद इमरान इनका नाम है और जी आर पी में ही इनकी पोस्टिंग है, तो जाहिर तौर पर रेलवे की ही सुरक्षा व्यवस्था का जिम का जिम्मा इनके हवाले होगा और यही वो काम कर रहे हैं। और ट्रेन में भी उन्होंने सिपाही बनकर जब एंट्री मारी तो लोग बाद में समझे तो हैरान रह गए।